बॉलीवुड एक्ट्रेस kangana Ranaut जो कि हमेशा ही विवादों में घिरी रहती हैं। जी हाँ, kangana Ranaut सोशल मीडिया पर सुर्खियां बटोरती रहती हैं और किस तरह से अपने बेबाक बयानों की वजह से kangana Ranaut कई बार विवादों से घिर भी चुकी हैं और कई ऐसी कंट्रोवर्सीज हैं। और हाल ही में एक कंट्रोवर्सी जो उनकी फिर से सामने आई है, एक पुराना मामला था ऋतिक रोशन के साथ उनका, जो कि ऋतिक रोशन ने एक कंप्लेंट दर्ज करवाई थी साइबर सेल में कि उन्हें ईमेल्स आते थे और उन्हें हरास किया जाता था और किस तरह से आ, बताया जा रहा था कि वो 2016 की एक एफआईआर है और अब उस एफआईआर को ऋतिक रोशन ने साइबर सेल से क्राइम इंटेलिजेंस यूनिट पर ट्रांसफ़र करवा दिया है। जिसके बाद kangana Ranaut का जो रिप्लाई भी आया था, उनका आया था कि एक छोटे से अफेयर के लिए इतना रोएगा क्या। तो ये कुछ kangana Ranaut के जो बेबाक बयान है जो कि वो देती रहती है सोशल मीडिया पर। फार्मर्स प्रोटेस्ट की बात कर लें और कई ऐसे बड़े-बड़े मुद्दे हैं जिस जिस पे kangana Ranaut ने अपने बयानों को उन्होंने बोला है। हाल ही में एक डायरेक्टर हैं Krish, जिन्होंने kangana Ranaut पर बड़े आरोप लगाए हैं। जी हाँ, kangana Ranaut की जो film Manikarnika the queen of Jhansi को छीनने का आरोप लगाया है असिस्टेंट डायरेक्टर Krish ने। उन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान कहा है कि फिल्म से उन्हें हटा दिया गया था। बाद में कंगना ने इसके कई अहम हिस्सों को फिर से शूट करने का दावा किया, जिसके लिए उन्होंने असिस्टेंट डायरेक्टर का क्रेडिट भी लिया। आपको बता दें कि फिल्म की शूटिंग खत्म होने के बाद पैचवर्क में डायरेक्टर Krish मौजूद नहीं थे। उस समय Krish जो है वो एनटीआर की बायोपिक फिल्म का काम शुरू करना था, जिसकी सारी जिम्मेदारी कंगना ने उठाई थी। एक इंटरव्यू के दौरान उन्होंने बड़े खुलासे करे हैं। वो कहती हैं, वो कहते हैं साल 2019 में kangana Ranaut के साथ फिल्म की शूटिंग का ज़्यादातर हिस्सा शूट कर लिया था। फिल्म ने kangana kangana ने फिल्म का बहुत ही कम पार्ट शूट शूट करवाया था। मैंने एक गाना बस शूट ही नहीं किया था, मैंने उसका एंट्री सीन शूट नहीं किया था। कंगना ने मुझे बताया कि जी स्टूडियो को पसंद नहीं आया जो मैंने बनाया है। उन्होंने कहा कि एक भोजपुरी फिल्म की तरह लग रहा था। मैं हंसा, लोग मेरे पीछे पिछले काम को जानते हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक kangana Ranaut ने 45 दिनों तक फिल्म की शूटिंग को संभाला था, जिसमें कई ऐसे महत्वपूर्ण जो कि सीन्स थे जो कि शूट कर लिए गए थे। सो ये जो बड़ी खबर है, ये उन्होंने आरोप लगाया था कि किस तरह से kangana Ranaut ने उन्हें ये बोला है कि उनके जो सीन जो उन्होंने शूट किए हैं वो एक भोजपुरी फिल्म की तरह लग रहे हैं और किस तरह से उन्होंने कई जो जो उन्होंने बताया है कि उन्होंने सॉन्ग शूट कर लिया था, सॉन्ग का एक हिस्सा उन्होंने शूट कर लिया था। सो कई ऐसे सीन थे जिनको हटा दिया गया और जिनको फिर से रीशूट करवाया गया। सो उन्होंने ये बोला है कि उन्होंने kangana Ranaut ने उनसे फिल्म छीनने का उनसे आरोप लगाया है। तो आप क्या कहना चाहेंगे हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही ऐसे अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।